bitcoin के प्राइस में एक तेज गिरावट आने के बाद लास्ट वीक इसके प्राइस में हमें रिकवरी देखने को मिली, जिस पर अब स्टॉप लगता हुआ दिख रहा है। लास्ट कुछ डेज से bitcoin का प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर के अराउंड कंसोलिडेट कर रहा था एंड टुडे मॉर्निंग में btc ने ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल को भी ब्रेक किया था थोड़े टाइम के लिए। इसके अलावा जो यूएसडीटी कॉइन है उसके पैक को भी डिस्टेबलाइज करने का खतरा बना हुआ है, जिसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले एनालाइज करते हैं bitcoin के चार्ट को। करंटली bitcoin का प्राइस ट्रेड कर रहा है ट्वेंटी थाउजेंड के जस्ट ऊपर। bitcoin के लिए सेवेंटी थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड की जो रेंज है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रही है। bitcoin के प्राइस में रिकवरी भी हमें ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड से ही मिली थी, जिसका सिंपल सा रीजन है लास्ट बुल रन में bitcoin ने यहीं पर अपना ऑल टाइम हाई बनाया था, जिस वजह से ये रेंज bitcoin के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाती है। अगर bitcoin को यहाँ से अपसाइड मूव करना है तो इसे ट्वेंटी थाउजेंड का जो रेजिस्टेंस लेवल है और इसके साथ ही फिफ्टी डे मूविंग एवरेज को भी ब्रेक करना होगा, जो होता हुआ चार्ट पर अभी तो कहीं नज़र नहीं आ रहा है। इसके अपोजिट btc में जो बुलिश मोमेंटम हमें बनता दिख रहा था वो भी फेल हो गया है और bitcoin एक बार फिर से ट्वेंटी थाउजेंड के बिल्कुल क्लोज ट्रेड कर रहा है। और जैसे ही bitcoin ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल के नीचे फिसल जाएगा तब bitcoin अपने लो को टेस्ट कर सकता है। और कई एनालिस्ट का कहना है कि btc फिफ्टी थाउजेंड के प्राइस को भी टच कर सकता है। और अगर हम bitcoin को फोर आवर के टाइम फ्रेम पर देखें तो bitcoin ने दो बार शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश की है, बट दोनों बार bitcoin फेल रहा है इसे ब्रेक करने में। एंड btc के चार्ट को देखते हुए लग रहा है कि bitcoin अभी कुछ दिन इसी रेंज में ट्रेड करने वाला है। आप चार्ट पर bitcoin की प्राइस रेंज देख सकते हो, आप इस प्राइस रेंज को भी ट्रेड कर सकते हो। ये था दोस्तों bitcoin का चार्ट एनालिसिस। अब बात करते हैं crypto से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज़ की। फर्स्ट है crypto dot com remove Doge, Shib and thirty other altcoin from earning program. It add three new coin, modifies rate for five stable coin and keep rate unchange for twenty eight assets including BTC, Ethereum, Matic, Solana and AVAX. Crypto dot com ने डोज कॉइन एंड शिबा कॉइन के अलावा तेरह और ओल्ड कॉइन को अपने अर्निंग प्रोग्राम से रिमूव कर दिया है। इसके अलावा थ्री न्यू कॉइन को ऐड किया है, फाइव स्टेबल कॉइन के रेट्स को मॉडिफाई किया है एंड ट्वेंटी एट कॉइन के रेट्स में कोई चेंज नहीं किया है। Doge coin and Shiba coin investors के लिए एक बैड न्यूज़ है। सेकंड न्यूज़ है दोस्तों, Axie Infinity Ethereum bridge back online after sixty two million hack. The Ronin bridge is back online more than three month after attacker complete one of the largest DeFi heist to date. Ronin wallet दोस्तों अलाउ करता है ऐसे ट्रांसफर करने में between Ronin wallet and Ethereum mainnet. Axie Infinity को हम सब जानते हैं one of the best NFT games है एंड वर्ल्ड में सबसे पॉपुलर गेम है जिसके थ्रू आप crypto अर्न कर सकते हो। तीन महीने पहले हैकर्स ने रोनिन वॉलेट को हैक कर लिया था और एक लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ इथीरियम चोरी कर लिए थे और इसके साथ ही 25.5 मिलियन डॉलर के यूएसडीसी कॉइन भी। टोटल 622 मिलियन डॉलर हैकर्स ने चोरी कर लिए थे रोनिन वॉलेट से, जिसके बाद रोनिन वॉलेट ने अपनी सभी सर्विसेज क्लोज कर दी थी। इसका इम्पैक्ट हमें एक्सी इन्फिनिटी पर भी देखने को मिला था। इसकी पॉपुलैरिटी में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी इस इंसिडेंस के बाद। Finally after three month Ronin wallet ने अपनी सर्विसेज फिर से स्टार्ट कर दी है। अब बात करते हैं थर्ड एंड लास्ट न्यूज़, जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों। Hedge funds being use to short Tether, create another Terra Luna episode. Report निकल कर आ रही है दोस्तों, हेज फंड यूएसडीटी टेदर को शॉर्ट कर रहे हैं और लूना जैसा हाल ही टेदर का करने की ट्राई चल रही है। जिस तरह से लूना के स्टेबल कॉइन टेरा का पेग क्रैश कर गया था, उसी तरह से यूएसडीटी का जो पेग है उसे डिस्टेबलाइज करने की कोशिश हेज फंड शॉर्ट पोजीशन लेकर कर रहे हैं। अभी तक तो टेदर ने ये सभी चीज़ को कंट्रोल में रखा हुआ है, बट पता नहीं कब एक बड़ा अटैक हमें यूएसडीटी पर भी देखने को मिल सकता है। इस वजह से आपको कम से कम फंड का यूज़ यूएसडीटी में करना चाहिए। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।